औरत बनकर जीना भी कोई खेल नहीं। रोज़ सूरज बनकर निकलना पड़ता है, चाहे लाख अंधेरा हो, जीवन में रोशनी सबको देनी पड़ती है। क्रिएटिव साधना साधना साहित्य में आज का हमारा विषय है घरेलू हिंसा। जी हाँ मित्रों जिस तरह आज समाज में देखा जा रहा है, घरेलू हिंसा एक अभिशाप बनते जा रहा है। घरेलू हिंसा की वजह में जो अब तक समाज में पाए गए कारण है, वो ये है कि बेटी को देने जाने, दिए जाने वाले संस्कार। ऐसे संस्कारों से उसकी परवरिश की जाती है कि तुम्हें पराए घर जाना है। उसको जन्म से ही परायापन मायके में दिया जाता है। ससुराल में लोग उसे एक पराए भाव से ही देखते हैं कि डोली में आई हो, अर्थी में जाओगे, इस तरह के संस्कार दिए जाते हैं। दूसरी वजह है दहेज। पत्नी के चरित्र पर शंका करना। बहू को बेटा नहीं पैदा कर सकती जैसी बातों से मानसिक प्रताड़ना देना। उसके शारीरिक रंग रूप पे व्यंग, कमेंट और नफ़रत करना। दहेज के लालच में शादी करना। बेटा अपनी मर्ज़ी से शादी नहीं करता है, माँ बाप के कहने पे शादी करता है और पूरी ज़िंदगी यही कहता है, मैंने आपके कहने पे शादी की, मुझे ये लड़की पसंद ही नहीं थी। पति का बुरी संगति में आ, बुरी संगति में होना, जुआ, शराब, पान, बीड़ी, तंबाकू जैसे नशीले आदतों का सेवन करना या उनके वश में होना। भारतीय महिलाएँ चाहे घरेलू हिंसा हो रही हो पर चूं तक नहीं करती, क्योंकि वो अपने बच्चों के मोह में रहती हैं। वो नहीं चाहती कि मेरे किसी भी कदम का मेरे बच्चों के भविष्य पे असर पड़े, या पारिवारिक से भी यही दबाव दिया जाता है। परिवार से किसी तरह का सहयोग नहीं मिलता है, तुम्हारा नसीब है बोलकर उसको उसके हाल पे छोड़ दिया जाता है। महिलाओं के इस दुर्दशा के लिए अधिकांश किसी भी वजह से महिला को ही दोषी पाया गया है। जिस समाज में नारी को देवी मानकर साल में चार बार पूजा अर्चना करते हैं, ऐसी देवियाँ रोज़ न जाने कितने ही कितने ही वजहों से मार डाली जाती है।
आपके पास घरेलू हिंसा से बचने के दो ही विकल्प हैं। आपको महान बनकर सब कुछ सहकर जीना है या आत्मसम्मान से आत्मनिर्भर होकर जीना है। महान बनकर मूर्ति बनाकर फ़ोटो में दीवार पे टांग जाने से ज़्यादा अच्छा है आप अपने स्वाभिमान के लिए संघर्ष करते हुए आत्मसम्मान से, आत्मविश्वास से और आत्मनिर्भर से जीवन जिए। हमारे देश के नियम कानून हमारी सुरक्षा के लिए बने हैं और कृपा करके इससे खिलवाड़ ना करें। अपने किसी निजी स्वार्थ के लिए कानून का गलत इस्तेमाल ना करें, वरना कानून से लोगों पर, लोगों का विश्वास उठता जाएगा।
नमस्ते फ्रेंड्स, मैं क्रिएटिव साधना की founder, teacher, life coach, voice over artist and social activist. कुछ सोशल एक्टिविटीज़ होने के नाते मैंने आ, इस कोविड नाइन्टीन में कुछ ऐसे किस्से देखे और समझे हैं जो घरेलू हिंसा को उजागर करती है। जी हाँ, घरेलू हिंसा हमारे समाज और पारिवारिक व्यवस्था का एक सबसे बड़ा अभिशाप है। इन इस कोविड नाइन्टीन में जिन जो महिलाएँ अपने हिंसक जोड़ीदार के साथ रह रही हैं, तो हो सकता है आपको ऐसा लगे कि ये इनका निजी मामला है, बट लेकिन आपका हस्तक्षेप किसी पीड़िता को इस हिंसक चक्र से निजात दिलाने में सहायक बन सके तो ज़रूर से इस नंबर पे, इन पतों पे, इन फ़ोन नंबर्स पे डायल करके आप उनकी सहायता कर सकते हैं। घरेलू हिंसा क्यों है, क्या है, किस वजह से होती है, ऐसे ही कुछ सवाल और पारिवारिक प्रत्युत्तर के कुछ प्रश्न मैं यहाँ आपको इस वीडियो में दिखाने जा रही हूँ। तो इस अभिशाप को आ, समाज से और परिवार से जड़ से मिटाने का बीड़ा मैंने और हमारे एसोसिएशन ने उठाया है। तो आप ज़रूर से इसमें अगर कुछ भी मदद कर सकते हैं तो हमें इस नंबर पे संपर्क करें।